नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारी इस यूट्यूब चैनल में तो आज मैं अन्बॉक्सिंग करने जा रहा हूं आईबेल की तरफ से आने वाली बहुत ही लंबी सी टॉर्च को और इसका वजन लगभग आधा किलो होगा तो चलिए हम इसके जो डब्बे को इसको हम काट लेते हैं फिर हम आपको दिखाएंगे कि इस बॉक्स में टॉर्च के साथ साथ और क्या क्या है दोस्तों आप टॉर्च को बॉक्स देख सकते हैं यहाँ पर आईबेल लिखा हुआ है रिचार्जेबल फ्लेश लाइट इसका मॉडल नमबर आप देख सकते हैं यहां पर और इसकी जो रेंज है वह लगभग कितनी है यह इसमें लिखा हुआ है साड़े तीन किलो मीटर फिर रात को हम आपको दिखाएंगे जब रात हो जाएगी तो इसकी रोशनी आपको दिखाएंगे कि यह साड़े तीन किलो मेटर तक जाएगी या नहीं यह नहीं कि साड़े तीन किलो मेटर तक रोशनी जाएगी इसका मतलब यह है कि आप साड़े 3 km दूर से इस टार्ज की रोशनी को देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है Unbreakable Front Cover Glass जो इसका यह वाले इसा आप देख सकते हैं इधर यह आसानी से तूटेगा नहीं फिर इधर हम देख लेते हैं इसकी प्राइज बॉक्स पर इधर तुवाई सब लिखा माडर नमबर रही सब है फिर लाई इधर देख सकते हैं इधर आप देख सकते हैं 3,090 की प्राइस है लिकिन ऐसा नहीं आपको इससे सस्ते में मिल जाएगी दोस्तों यह टार्ज का डबबा निकल चुका है तो चलिए सबसे पर इसके हम टेप को काटेंगे फिर आपको दिखाते हैं कि बॉक्स में और क्या क्या है यह आप देख सकते हैं एक टॉर्च है बहुत ही लंबी सी टॉर्च और इसका वजन भी थोड़ा को ज्यादा है और यह वारंटी कार्ड है और यह इसकी बैटरी और यह इसका चार्जर है फिर इसके बाद इसकी जो यूजर मैनुल होती है वो है बॉक्स के अंदर आपको यही सब मिलेगा यह एक यूजर मैनुल है और यह एक इसका वारंटी कार्ड और फिर आपको एक चार्जर मिलेगा अब देख सकते हैं इसका इंपुट जो है 110 वोल्ट से लेकर 240 वोल्ट तक है और आपुट चार्जर जो है बहुत ही हलका सा है इसे जब हम साइड में रखते हैं और बैटरी आप देख सकते हैं कितनी लंबी से इसकी बैटरी है कितनी होगी आपको दिखा दें स्केल से लगभग 23 सेंटीमीटर के आसपास है इसकी लंबाई और इसको देख सकते हैं आप यह लगभग एक फूट से ज्यादा होगी यह आप देख सकते हैं 30 सेंटीमीटर यहां अगर हम टार्च के बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इसकी बॉड़ी जो है वह एल्मॉनियम की है आप अबाद सुनकर पता कर सकते हैं आप उसनाई दे रहा होगा और फिर यहां पर इसका आउन आपको बटन दिया हुआ है और इधर कहीं इसका यहां पर आप देख सकते हैं चार्जिंग वाला पॉर्ट और इसमें यही जो है मोटे पीन वाला चार्जर डगेगा इसे साइड में रखते हैं अब और यहां पर आपको हम दिखा दें यहां पर इसका जो यह ग्लास है इस पे बेसे की बॉक्स पे आप देखे थे यह आपको दिखाते हैं बैटरी में क्या है कितने इमेज बैटरी यह बैटरी आप देख सकते हैं यहां पर 4000 इमेज की बैटरी है वोल्टेज का चार्ज तो दसमलोवार्ट और रिचार्जबल बैटरी है तो चलिए भी से हम लगा देते हैं लग गई यह देख सकते हैं इसकी रोशनी जो बहुत ही तेज है आपको इसका अंदाज़ा हो रहा होगा कि रोशनी आप देख सकते हैं बहुत ही तेज है तो चलिए अब हम बल्व को बंद कर देते हैं फिर आपको इसका अंदाज़ा होगा कि रोशनी की तेज है कि नहीं यह देखिए तो चलिए अब हम रात को आपको दिखाएंगे कि इसकी रोशनी किती टेज है इसे जब फूल चार्ज कर लेंगे जब रात हो जाएगी तो फिर आपको दिखाएंगे इसकी रोशनी किती तेज है दोस्तों आप देख सकते हैं रात हो चुकी है और इसकी रोशनी आप देख सकते हैं यह कितनी तेज जल रही है आपको इसकी रोशनी का अंदाजा हो रहा होगा कि यह कितनी तेज जल रही है यह देखें इसकी रोशनी कहां तक जा रही है इसके सर्कल से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी रोशनी कितनी त्यस है यह आप देख सकते हैं कि यहां पर आप आसानी से देख पा रहे होंगे इसकी रोशनी जो है वो बहुत ही सही है जो इसकी प्राइस है वो इसके इसाब से इसकी रोशनी बहुत ही अच्छी है प्रिधर आप देख सकते हैं इसकी रोश्णी ठीक ठाक है ठीक ठाक नहीं ठीक ठाक से बहुत ही अच्छी है आप यह जो टॉर्च का सरकल देख रहे हैं आप उसी से अंदाजा लग गया होगा कि यह टॉर्च की रोश्णी कितनी तेज है और कितनी जो मतलब यह पुरी फैल कर रोश्णी दे रही है कि देखिए मुझे तो यह टार्च बहुत अच्छी लेगी है अभी तक तो एक दिन में क्या पता चलेगा लेकिन जो पुरानी वाई टार्च छी वो तो अभी तक अच्छे से चल रही है और इसका जो है बैटरी बैकप भी अच्छा है और जो यह नई वाली आई बिल की ट पैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी अन्बॉक्सिंग या किसी रिव्यू के साथ तब तक के लिए नमस्कार